तो वह आप देख लें डियू डेट आपको पता है और मोस्ट इंपूरेंट मेसिज वह हैं वह यह सुलें कि अगर आपने जो हैं वह अगर आपका मार्क सही नहीं है अगर आपने सब्मेट इकराई एक्सराइस तो इस डियू डेट के बाद आप विदिन 5 टेस्ट वरी सब्म सब्मेट और आपकी सर्टिफिकेशन वह मच बेटर हो जाएगी और इस वीडियो को देखने के बाद इन्शाला हो जाएंगे उसके बाद जी हमारे पास आजाते हैं लर्निंग आउटकम और लर्निंग आउटकम अगर हम देखें तो वह यह हैं कि वर्ट्रेस किस तरह से मत किस तरह से स्टोर के ओपर पब्लिश किया जाता है ठीक है यह आपको पता चल जाएगा उसके बाद है जी हमारे पास आजाते हैं मोस्ट इंपोर्टन प्राब्लम स्टेट्मेंट और टास्क का आजाते हैं वह हमने वन बाई वन जो हैं पूस्व करने हैं ठीक है तो देख हैं और उसे पहले चैनल जाव SurCamр करतें और दूसरे बीश्ट करें हैं पहले हैं जी आपने सबसे ó eager one अब ऑम कर कर सकते हैं अगर और आपको इने ही सकते हैं और आपको बता भी किससेंगा से आपने बनी यह हो प्यार्य ऐपने कर डाना है और वर्टरस इंस्टाल करना है औ then some dollars install and configure ने आपने वो कमर्स के प्लगइन इंस्टाल करना है इसके सेट अपने वो कॉमर्स के प्रोगण प्रोइड करना है वो तो प्रोडक्स अड़ आड़ करनी है वा यूजिंग वो कमर्स प्लगण उसके बाद आप आप इसके प्रोड़ान करना नोट यह है कि आप इसको लोकल होस्ट के तुरू भी जो है वो कर सकते हैं और एक ओनलाइन होस्टिंग आपको मिलती है वर्ट्रेस साइट की वोगी आप यूज कर सकते हैं और वर्ट्रेस के लिए ठीक आपने यह टास्क करने के लिए फॉर इंस्टालेशन प्रसेस यू कन गट असिस्टेंट फॉर् कर दो आपने जैंप के थूरू इंस्टाल करना है तो नीचे आपको लिंक दिया गया हुगा इस प्लिक करेंगे तो आपको पता चल जाएक किस तरह से इंस्टाल करते हैं उसके बाद है जी लोकल भाय फ्लाइवील फ्लाइविल के वीड़ पे आपने किस तरह से करना अगर आपने आपने अनलाइन और या ओस्टिंग बड़े पंगा आजाता है कि आप पहले होस्टिंग अनकरते हैं फिर वर्डप्रस चलता है फिर वर्क करता है तो इसमें थोड़ा से टाइम लग जाता है इस वीटिम आपको पता चल जाएगा कि इतनी असानी से यह वह आपका वर लेनी है एक्सिसाइज लेनी है फोर है तास्क बगरा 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 इस तरह से लिखके और वह आपने कर लेनी है अपनी कंप्लीट तीक है अब हम चले जाते हैं जी अपने सिस्टेम पे और जैंप के थ्रू हम जो है वह इंस्टॉल करेंगे क्योंकि अगर हम फ्लाइब बिल सिस्टॉल करेंगे वह आपने नार्मली अटाइच करनी होती है अपना सर्वर जैंप के साथ पर सेर्च बार में यहां पर लिखना है जैंप डाउनलोड यहां पर हमने यह नीचे को सब्सक्राइब ने बहुत है लिए जैंप डाउनलोड इस पर आपके पास इंटरफेस आ आपको पूरा ओवर्वीव बदा दिया है इस तरह से आपको नजर आएगा ठीक है सबसे पहले जैंब फार विंडोस उसके बाद है जैंब फार लिनुक्स और तीसरा है जैंब फार ओस विंडोस पर जाएंगे सबसे पहला वडिया जो आपको नजर आ रहा है इस तरह से जैसे यह देखें नीचे जैंब स्लैश मिंडोस लैश एकसी ठीकर यह आपको डाउनलोड में बिद्खा रहे हैं यह थोड़ से टाइम टेकिंगा आपकी नेट की स्पीट पे कंसिस्ट करेंगी ठीक है इसके डाउनलोडिंग और यह इसको कर लेते हैं जैंपन अल आपके आपके पास बाय ड्रीपार्ट यह होगी देस्ट करना उसके बादा जा स्वेल करना है को पृफ विए हो इसके बाद आपके बास पेसके लिगेज हुद्आ उंपने तो यह टो करना है इसके बाद रह्त आप designing ऑसके बाद आदम सपत्दिम अपने सब्रेक्र करना है जी यह होने के बाद फिनिश का अप्शन आएगा फिनिश पे क्लिक कर देना इसको कर देना है क्रॉस और क्रॉस करने के बाद इसको कर देना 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 इसको करने के बाद आपने उपर जो आपको बॉक्स नदर आ रहा अब कर दो अब कर आएगा, अब कुछ भी कुछ भी मादाव है अब कुछ फोल्डर नीड करनक हम घाएगा धारma सबस्क्राइज दोबारा यहां भी आकर wordpress.org डाउनलोड करनी है ठीक है जी .com भी होता है .org बनाने के लिए ठीक है जी और यहां पे इस तरह का इंटरफेस आएगा और get wordpress पे आप क्लिक करेंगे तो आपके पास new interface यहाएगा जहां भी आपको नदर आ रहे हैं download and install it yourself इस पे थोड़ा से नीचे करेंगे तो download wordpress 6.1.1 पे क्लिक करेंगे तो आपका wordpress जो है वो डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा ठीक है जी तो यह हो गया जी इस पे क्लिक कर देते हैं यह होने लग गया जी डाउनलोड और यह आपके सामेंने दर है अब हमारे पास इस तरह से और यहां पर हम आगे दुबारा से यहां पर हमने करना है राइट क्लिक न्यू पर जाके फोल्डर क्रिएट करेंगे एक और यहां पर हमने अपनी मर्जी का नाम रख लेना ठीक है अपने न्यू बॉल्यूम डी के अंदर जहां पर हमने डिजाइड कोड का फोल्डर बना था यहां पर हम कर देंगे पेस्ट यह हो चुकिया जी पेस्ट और इसके बाद हम करेंगे यहां पर राइट क्लिक और राइट क्लिक के बाद एक्स्ट्रेक्ट आल पर क्लिक करेंग यह हो गया उसके बाद आपने करना आजना दुबारा से यहां पर और यहां पर आके आपने टाइप करना है लोकल हो स्लैश पी एच पी माइडमिन जैसे मैं कुछ टाइप कर रही है आपने इसी तरह से टाइप करना है यह हमने कर देना आपने एंटर और यह इंटरफेस आप कि पसामने आएगा अब हमने ZAMP को कनेक्ट करना है WordPress के साथ ठीक है जी इस तरह से अब यहाँ पर आपको डाबेस नदर आजाना सबसे ऊपर SQL के साथ वहाँ पर अपने अपने डाबेस नेम देना है आपने डाबेस नेम देना है जो हमने फोल्डर करते वक्ति जो नाम रखा फोल्डर का एस्टी डॉक्स के अंदर डिजाइंड कोड यह आपने कॉपी करना इसको और वहां पर जाके डाडबेस नेम पर पेस्ट करते हैं पेस्ट करने के पाद इस तरह से कंट्रोल भी करेंगे तो आपके पास कुछ इस तरह से यह शो कराएगा यालो में ठीक है उसके एक पर टेबल का नेम आपको भी रख सकते हैं जो भी आपका दिल करें, जहांपे हम रखते हैं ठीक है माइनस के सष्ट करेंगे पर ऐस तरह से करेंगे, कोड करेंगे म।ें न्यूड निव टैप एप्न करेंगे, यह साथ ही आपन अपन करेंगे नम रख लिखने हम नम आपके इसे नाम नामिखक दर्क हो त modelist samective Covid section sen प्रस ₤ जो नम नम रखना होगे। इस Васरे और में मेड़ें और यहाँ क्लिख रेंगे 2 आपको रिखना रहा हो इसकी होगे इसकी प्रस फिरय तर पर उसकी होगे और यह आपने हैं और फिराएउ । पर दों कि हो अपने हैं और इसिपार मेन की Haha आप लगे हमे Veg बाषने देना में खेंगे और यूजरें के भी आप ड्रीन पर रख चाएंगे उसे पर गडान कोनुड्रे, आपके पास्ब करें पर हमेशनी लोकल होस्त होगा टेबल प्रिफिक्स तब आप यूज़ करेंगे जब आपने एक से ज्यादा वेबसाइट बनानी होगी नेक्स पर करेंगे रूंद इंस्टॉलेशन पी क्लिक करना दब आपने उसके बार उसके बार यहां पर एक फार्मस आएगा यहां पर इसको आपने फ करना आप जो अपनी साइट का टाइटल रखना चाहते हैं जिसने आपने फॉल्डर बनाए था वही आपने ना रखना यूजर नेम आपने एडमिन रख लेना और पासवर्ड भी आप यही रखने तीक है क्योंकि यह बाद में चैंज हो सकता है तो यह स्ट्रॉंग रखना अपने में पासवर्ड यूजर आपने इमेल के तो यहांपर हम ने पोस्ते हैं आपने जब्न हैं उसके बाद आलीकोर है और उसके पज़ आपको नज़राना है सर्च इंजन विजिबिटिए इसको आपने इस तरह से इंस्टाल वर्डप्रेस पर अपने क्लिक कर देना अगर आप इसको चेक करेंगे तो आपका सर्च इंजर पर गूबल पर यह शो नहीं होएगी वैबसाइट कि इसको आपने अच इसको निपनी तूल के जिरिए स्क्रीन शॉट और लॉग इंजर पर आपने धन क्लिक करेंगे अब आपकी वर्डप्रेस जिए जैंके साथ कनेक्ट ओचुकिए डेटाबस ठीक है यह डैश्मोड रश्वॉड का हमने क्या है एक पहले टास्क के लिए हम तमाम स्क्रीन लिए हम सांथे कि इस तरह से इंटर फेस आएगा फिर आ पिर आपने क्या करना है जी आपने सर्च पार आपको नजरा आ जाएक की वर्ड के सामने वहां प्र वीक atmos ठीक है सच्छ प्लाइइन फ्रिक आफ प्र लग इसके उपर प्लग निए किए डिखते तेक्ट रएं को नजर आने के लिए यह आप स्क्रीन शॉट लें कि सब्मेट करा सकते हैं यह क्योंकि मैंने वर्डप्रेस के लिए गया था आपने अपना सेटेंट टास्क इंदर यह इंस्टॉल के ओपर क्लिक करने के बाद यह जो है वह इंस्टॉल हो जाएगी जितनी आच्छी आपकी नजर आपकी सारे काम वह था है इसके थूरू करना जरूरी है वर्डप्रेस का इंस्टॉल हो गया इसके बाद हमने एक्टिव के ओपर क्लिक कर देना ताकि हमारा यह प्लग इन है वह एक्टिवेट हो जाए और हम अपने टास्क प्रफॉर्म कर दें ठीक है एक्टिवेट आपको नजर आ रहा है यहां पर आपने इसको कोई अडिटिग करनी है को याट वाप्टेट करना तो आप कर सकते हैं ठीक है आप हम जो है वह इस पेज़ कर लेते हैं और रिफरेश करने के बाद जी यह जए अगर पेज़िए के उपर क्लिक कर लेते हैं तो जैसे ही हमने क पर आपके हमें तक पर चल जाना ठीक है तो पर तरह हमारे समय से इस थाफरेस आईगार यहां पे आपने पर करना, लिकना कोई प्रोड़ाँ है थी determination है रहो प्सक्तित अब आपको आप कर लिए है अ Programmine a वानियों और यह ती यह आपको नजरर आत दे नहीं में कर नहीं को यहां पर लिक दिया उसके बद चूब है और अगर यहां को प्रोड़ाइक्स टायगा जाएंगे और यहां पर शूद अब अपर प्रॉड़ाइक्टेडल के ताम पर छूद और शूद अब करा दे हम धुद इयूद अब पार तो बटाइक्त करें नियुक्त K supplement कि प्रड़ा है यहां पिलिए सिंपल प्रॉडक्त यहां पे जा दे कोई करनी है और मेट्स की पीजर के नहीं करनी है क्योंके इस के मेड्या दो पड़ाइग उस्क्राइज उसके यह पर को यहांने के आद निया को यहां पर क्लिक मुष रहे करेंगे easier जाव जैसे हम इसके हैं पर कलिक करेंगे तो हम से पूछ रहा है कि आपने अपनी कोई इमेज एड़ करने हैं तो इसको पुछ आपका ने पर दो पॉलिश को पर कलिक कर देंगे तो पर इसी तरह से आपने दूसरी भी आइड़ करनी है और आपका जो इंतरफेस है वह कुछ इस त rifaith कुछ इस तरह से आएगा ठीक है तेकर आफितार आफटाथ आफे अलाफेश